सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि WhatsApp Kaise Chalu Karen, यानी कि WhatsApp की id kaise banaen। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं कि WhatsApp कैसे चालू करते हैं या फिर WhatsApp कैसे खोलते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। मैं आपको एकदम स्टार्टिंग से बताने वाला हूं। तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले आपको आ जाना है अपने प्ले स्टोर पर और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है WhatsApp। WhatsApp search करने के बाद आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है इस ऐप को। ओके, तो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप WhatsApp को ओपन करेंगे तो आपको स्क्रीन पर कुछ लैंग्वेज देखने को मिलेगा। अब यहाँ से आप जिस भी लैंग्वेज में WhatsApp को चलाना चाहते हैं वो लैंग्वेज आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं इंग्लिश ही रहने देता हूँ। अब नीचे आपको एक तीर जैसा बटन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आप एक स्टेप और आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन फॉलो करने को बोलेगा, तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एग्री एंड कंटिन्यू, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बोलेगा अपना मोबाइल नंबर डालने को। तो जिस भी सिम से आप अपना व्हाट्सएप चालू करना चाहते हैं, जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालना चाहते हैं वो सिम कार्ड आपके इस मोबाइल में लगा होना चाहिए और वो रिचार्ज होना चाहिए ताकि एसएमएस आ सके। ओके, तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सबसे ऊपर अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा ऑटोमेटिक इंडिया सेलेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक नेक्स्ट का बटन मिलेगा, तो अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब देखिए यहाँ पर ये एक बार फिर से कंफर्म करना चाहता है कि क्या आप अपने इस मोबाइल नंबर को एडिट करना चाहते हैं या फिर आप ओके करना चाहते हैं। तो अगर आपको यही मोबाइल नंबर डालना है तो यहाँ पर ओके कर दीजिए। अब अगर आप अपने अकाउंट को फ़ोन कॉल के जरिए वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर कंटिन्यू कर दीजिए और जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो उधर से एक कॉल आएगा और कॉल आने के बाद आपका जो व्हाट्सएप है वो ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन अगर आप ओटीपी के माध्यम से करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई अनदर वे, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड एसएमएस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सेंड एसएमएस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक कोड आ जाएगा उधर से छः डिजिट का, तो आपको वेट करना है। और देखिए कोड आ चुका है और ऑटोमेटिक फिल भी हो गया है। अगर ऑटोमेटिक फिल नहीं होता है तो आपको देखकर फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट एंड मीडिया। आप अगर यहाँ पर कंटिन्यू कर देंगे तो आपके मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट्स होंगे और आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी व्हाट्सएप नंबर होंगे वो सारे आपके व्हाट्सएप अकाउंट पर आ जाएंगे। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर not now कर देता हूँ।
अब यहाँ पर देखिए आपको बोल रहा है रिस्टोर अ बैकअप। अगर आप बैकअप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर कंटिन्यू कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं इसको भी कैंसिल कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको डालना है अपना अकाउंट नेम, जिस प्रकार से आप अपना फेसबुक या इंस्टाग्राम में अकाउंट नेम रखते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम रख देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर नाम लिखने के बाद आपको सबसे ऊपर एक डीपी लगाने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आप क्लिक करके डीपी भी लगा सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो तुरंत से आपका व्हाट्सएप चालू हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड मैसेज, इस पर आप क्लिक कीजिए और जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। और यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर होंगे वो सारे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर आ जाएंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर न्यू कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हैं। यहाँ देखिए न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, आप चाहें तो ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ से आप चैट स्टार्ट कर सकते हैं जिस भी नंबर से चाहें। तो यहाँ पर जैसे मैं भेज देता हूँ हेलो, इस नंबर पर मैं हेलो भेज देता हूँ, ये मेरा ही नंबर है। अब देखिए यहाँ पर जैसे आप मैसेज करेंगे तो ये आपके व्हाट्सएप के होम पेज पर दिखने लगेगा और आप यहाँ पर किसी से भी आसानी से चैट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप चाहें तो यहाँ से सारे कॉन्टैक्ट को एक एक बार मैसेज कीजिए और वो सारे अकाउंट यहाँ पर शो करना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ से आप स्टेटस भी देख सकते हैं और यहाँ पर क्लिक करके आप स्टेटस भी लगा सकते हैं। अगर आप किसी को व्हाट्सएप कॉल वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप किसी को भी व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं। तो देखिए आपका जो व्हाट्सएप है वो चालू हो चुका है। बाकी की चीज़ें मैं आपको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, पूरी व्हाट्सएप की सीरीज चलेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।